दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल आचल की रसोई को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं जिससे आपको हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन रेगुलर्ली मिलती रहे हलो दोस्तों मैं हूँ आचल और स्वागत करती हूँ आप सभी का आचल की रसोई में दोस्तों आज का वीडियो होने वाला है जन्मास्ट मी स्पेशल तो सबसे पहले आप सभी को कृष्ण जन्मास्ट मी की बहुत बहुत शुब काम नाएं आज हम तीन तरीकी की रेसेपी बनाएंगे एक होगे पंचा अम्रित दूसरी होगी माखन मिश्री और तीसरी होगी धनिया पंजीरी तो बिनादेर करते वें बढ़ने हैं रेसेपी की तरफ और जैसे कि इसके नाम से ही पता चलता है कि ये पाँच तरीके के अम्रित से मिलके बनी है और शाष्ट्रों में ये पाँच अम्रित हैं घी, मधु, शरकरा, दही और दूध हम सब घरों में पंचामरित पुझा के पाँच के लिए बनाते हैं लेकिन बहुत कम लोगों को पता है कि ये सारे इंग्डेडियेंट्स एक निश्चित अनुपात में डाले जाते हैं तो ही इसे पंचामरित कहा जाता है तो वो क्न सा अनुपात है, ये रेसिपी कैसे बनाते हैं आये हम सीखते हैं पंचमरीद बनाने के लिए हमीं चाहिए घी शेहद शरक्रा या चीनी दही और दूद शास्त्रों में पंचमरीद बनाने के लिए एक निश्चित नियम बनाया गया है मतलत पंचमरीद के ये पाँचो इन्ग्रेडियन्स जो होते हैं वो एक definite ratio एक तलपात में डालने के बाद जो प्रोडक्ट बनता है उसे पंचामरित कहा जाता है पंचामरित के पाचों इंग्रेडियेंट्स मैंने सीक्वेंस में लगा लिये हैं सबसे पहले घी फिर शहद फिर चीनी फिर दही और फिर दूद्ध और इनमें से हर एक इंग्रेडियेंट अपने से पहले वाले इंग्रेडियेंट्स से दो गुना डाला जाता है मतलब घी अगर हम एक चमच डाल रहे हैं तो दो चमच शहद डालेंगे अगर शहद दो चमच है तो चार चमच शीनी डालेंगे चार चमच शीनी है तो आठ चमच दही डालेंगे और आठ चमच दही है तो सोला चमच दूध डालेंगे एक बात यहां पर ध्यान देने वाली है कि यह जो दूध है यह आप गाय का लेंगे तो बहुत अच्छा है कुछ लोग इसमें गंगा जल भी मिलाते हैं लेकिन अगर गंगा जल नहीं अवलेवल है तो आप गाय का दूध लें और हो सके त कच्छा दूध जिसे बॉयल ना किया गया हो उसका यूज करें तो आईए शुरुवात करते हैं पंचामरिद बनाने की यहां पर मैंने ले लिया है एक बरतन इस बरतन में हम डालेंगे एक चमच घी मैंने एक चमच घी यूज किया है तो मैं दो चमच शहर डालूंगी इस सिक्वेंस का तीसरा इंग्रेडियेंट है चीनी या शर्करा मैंने यहां पे ब्राउन वाली शुगर यूज की है यह चीनी की फ्यूरेस्ट फॉर्म होती है मैंने इसमें दो चमच शहर डालूंगी अब हमारा अगला इंग्रेडियेंट है दही चार चमच चीनी है तो आठ चमच दही होना चाहिए इस सिक्वेंस का लास्ट इंग्रेडियेंट है दूद इसमें मैंने आठ चमच दही डाला है तो इसमें मैं 16 चमच दूद डालूंगी पंच अम्रित के 5 इंग्रेडियेंट इसमें डाल दिये गए है अब मैं इने अच्छे से मिला देती हूँ तो पंच अम्रित बनकर तयार हो गया है शाष्ट्रों में कहा जाता है कि अगर आप इस पंच अम्रित को नियमित रूप से यूज करते हो तो शरीर में रोग नहीं लगते हैं और क्योंकि ये 5 तरीके के अम्रित से मिलकर बना है या कहें कि ये 5 इंग्रेडियन्स जब मिलकर एक प्रोड़क्ट बनाते हैं तो इसे पंच अम्रित कहा जाता है एक और ज़रूरी बात, भगवान का भूग या तो धातु के वरतन में रखा जाता है या तो काच के वरतन में इसके लिए प्लास्टिक का यूज नहीं होता तो आप भी इस पंचामरिक को इस जनमास्ट मी भगवान के भोग के लिए प्रियोग करें हमारी दूसरी रेसेपी है माखन मिश्री भई जनमास्ट मी का समय है तो ये बताने की जरूरत नहीं है कि माखन मिश्री क्यों बनाना है हमारे काना जी को जो पसंद है माखन मिश्री तो आईए बनाते हैं माखन मिश्री माखन मिश्री बनाने के लिए हमेच चाहिए दही यहा पिर मलाई कई दिनों पुरानी होती है तो मक्खन से बर्बू आने लगती है तो बेस्ट आप्शन है जनमास्ट में के एक दिन पहले दही जमा लो और उससे मक्खन बनाओ तो मैंने यहाँ पे एक पैकेट फुल क्रीम दूद यूज किया है उससे हलका गर्म करके जमाने रख दिया है तो यह देखिए कितनी अच्छी इसमें ओपर से मोटी मलाई जमी है और यह दही जम कर तयार हो गया है लेकिन आपको इस बात कर ध्यान देना है कि दही आपका बह ले लिया है और इसमें मैं इस दही को डाल दूँगी अब मैं इसे ग्राइंड करके इसमें से मखन बनाऊंगी तो यह मैं इसका धकन लगा देती हूँ दही से मखन बनाने में सबसे अच्छी बात यह होती है कि आपको फ्रेश मखन घर पर ही मिल जाता है यह देखे दोस्तों मैंने इसको चला लिया है मिक्सी पे और मखन बनकर तयार हो गया है यह देखे उपर मखन है और नीचे यह हमारी च्छाच अलग हो गई है तो यह घर के दही से बनी है तो यह च्छाच को आप सिंपली पी सकते हैं या फिर इससे कुछ और बना सकते हैं कड़ी में यूज़ कर सकते हैं तो इस दही से हमारे दो प्रोड़क्ट बन कर तयार हो जाते हैं एक है फ्रेश मक्खन और दूसरा है फ्रेश छाच तो इस मक्खन को हम एक कटोरी में अलग कर लेंगे तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी ले ली है और अब मैं इस काटोरी में ये मखन अलग कर देती हूँ ये रेखिए मैंने चाश और मखन को अलग कर लिया है दोस्तों घर पे बने वे मखन की बात ही अलग होती है एकदम फ्रेश होता है एकदम हाईजीनिक तरीके से बनाया जाता है ये मखन अभी थोड़ा लिक्विडी फॉर्म में है एक तो थोड़ा गर्मी की वज़े से भी है और दूसरा क्योंकि ये अभी बन कर तयार हुआ है तो थोड़ा सॉफ्ट है अगर आप मलाई से मखन बनाते हैं तो आप उसे एक दो बार खंडे पानी से अच्छे से धो लें और अगर आप फ्रेश दही का मखन बनाते हैं तो उसे आपको धोने की जरूरत नहीं है अभी हम इसमें मिश्री मिक्स करेंगे तो इसका सॉफ्ट होना जरूरी है तो आप इस मखन में बारी है मिश्री मिलाने की यहाँ पर मैंने جो मिश्री ली है यह धागे वाली मिश्री है इसे मिश्री की प्योर फॉर्म बोला जाता है तो इस मिश्री को मैं ग्राइंड कर लूँगी और इसका एकदम बारिक पाउडर बना दूँगी जिससे ये मखन के साथ अच्छे से मिल जाए तो ये देखिए मैंने मिश्री को एकदम महीम पीस लिया है अब हमें जितनी मिठास पसंद है या हम कहें कानाजी को जितनी मिठास पसंद हो आप उस हिसाब से मखन में मिश्री मिला दे ये मैंने यहाँ पे मखन रखा है और ये मिश्री है और मैं इसमें डेड़ चमच मिश्री मिला दूगी क्योंकि मक्खन एकदम सॉफ्ट है अभी तो मिश्री को मिलने में कोई परेशानी नहीं होगी तो ये मैंने मक्खन में मिश्री मिला ली है अब मैं इस मक्खन को फ्रिजर में थोड़ी देर जमने के लिए रखूँगी ताकि ये हलका सा सॉलिड फॉर्म में आ जाए तो ये देखिए हमने इसे फ्रिजर से निकाल दिया है और ये थोड़ा सा हार्ड हो चुका है और अब ये बिल्कुल तयार है तो लीजिए घर पर बने फ्रेश मक्खन से बनी रेसिपी माखन मिश्री तयार है कानाजी को भोग लगाने के लिए और हमारी तीसरी रेसिपी है धनिया पंजीरी धनिया पंजीरी मंदिरों में प्रशाद के रूप में अरपन की जाती है तो आईए हम भी घर पर बनाते हैं धनिया पंजीरी की रेसिपी धनिया पंजीरी बनाने के लिए हमें चाहिए लगभख एक कटोरी धनिया पाउडर लगभख एक कटोरी घी आधा कटोरी पीसी हुई चीनी थोड़ा सा ड्राइफ रूट्स थोड़ा सा सांस तो दोस्तों मैंने यहाँ पे कडाई ले ली है और इसे मैंने गैस पर रख दि रूट्स को कटे कर भी डाल सकते हैं और रौट्स को अगर हम भूनकर डाले तो उसमें थोड़ा आची सी खुशबु आ जाती है जिस वजह से हम इसे भूनते है तो अब यह हलके भूल चुके हैं अब मैं इनने इस प्लेट में निकाल दूंगी तो यह मैंने ड्राइफ प्रूट्स भून कर अलग कर लिये हैं अब मैं इस कड़ाई में थोड़ा सा घी और डालूंगी और इसमें धनिया पाउडर को भून लूंगी गे जो हमने धनिया पाउडर रखा है इसे हम इसमें डाल देंगे और इसे एकदम लो फ्लेम पर चलाते वे अच्छे से भून लेंगे धनिया पंजीरी को जनमास्टमी में प्रशाद के लिए बनाया जाता है इसके पीछे एक कारण है जनमास्टमी वर्शा रितु के टाइम पे आती है और राद को बारा बजे कृष्ण जन्म के बाद प्रश को नहीं बढ़ाती जबकि अगर आप आटा की पंजीरी बनाते हैं तो वो स्वास्थे के लिए थोड़ा सा गड़बड कर सकती है तो इसलिए इस टाइम पे धनिया की पंजीरी बनाने का आप इसे रिवाज भी कह सकते हैं या फिर परंपरा कह सकते हैं तो देखिए ये धन निकाल लेते हैं, अब हम इसमें बाकी के जो इंग्रीडियेंट्स है वो मिलाएंगे, सबसे पहले हम इसमें डालेंगे पीसी हुई चीनी, चीनी की मिठास आप अपने हिसाब से बैलेंस कर सकते हैं, मैं यहां पे चार चम्मत चीनी डालेंगे, इसके बाद हम इसमें आप इसमें इलाइची भी डाल सकते हैं, अब हम इन सब को अच्छे से मिक्स कर देते हैं यह देखिए इसमें सारे इंग्रेडियेंट्स अच्छे से मिल चुके हैं तो पंजीरी लगभग बनकर तयार हो गई है, अब इसमें बारी है उस फाइनल इंग्रेडियेंट की जिसके बिना यह पंजीरी भोग के लिए नहीं जा सकती तो वो स्पेशल इंग्रेडियेंट्स हैं तुलसी के पत्ते, जी हाँ, जब भी हम विश्नु भगवान को या बोलें काना जी को भोग लगाते हैं तो पंजीरी में तुलसी के पत्ते डालना जरूरी होता है और ऐसा माना जाता है कि अगर आप इसमें तुलसी के पत्ते डालते हैं तो ये भोग काना जी या हरी जी जिनको कहते हैं विश्नु जी उनको सीथे लग जाता है तो धनिया पंजीरी का प्रशाद बन कर तयार है तो इस जन्मास्ट मी काना जी को धनिया पंजीरी का भोग लगा कर प्रसंद करें अगर आप हर बार लगाते हैं तो बहुत अच्छा है अगर नहीं लगाते हैं तो इस बार इस रेसिपी को जरूर ट्राइ करें दोस्तों अगर आपको कृष्ण जन्मास्ट में स्पेशल ये रेसिपीज पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, कॉमेंट करें, शेयर करें, मिलते हैं आपको अगली वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखिए और जन्मास्ट में मनाईए पूरे हडश वल्लास के तरिसाथ दोन्योग